और लोकसभा चुनाव को लेकर आज दिल्ली में कॉंग्रिस के कहम बैठक हुई इस बैठक में पार्टी के नेताओं ने दोहजार चौबी से जुड़े तमाम मुद्दों पर चर्चा की इस बैठक में कॉंग्रिस अदिश मलिकार जुन खरगे ने पार्टी के नेताओं से कहा कारिकरताओं को लोकसभा चुनाव की तैयारी में लग जाना चाहिए उन्हें राम मंदिर पर लिए गए पार्टी के फैसले से मायूस होने की जरूरत नहीं है पार्टी के नेताओं सभी दर्मों के सम्मान का संदेश दे पार्टी के फैसले से निराशना हो जिस तरीके से कॉंग्रेस हाला कमान ने फैसला लिया था कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम में वो शामिल नहीं होंगी चाहे वो सुलिया गांदी हो मलिकार जुन खरगे हो तो उसके बाद आप आज खरगे ने ये कहा कि प प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम में उसके बाद लगाता कुछ महीने बाद ही लोकसावा चुनाओ है ऐसे में कैसे आप लोग काउंटर करेंगे जब आपकी पार्टी के नेता शामिल नहीं हो रहे हैं प्राण प्रतिष्ठा में इसको लेकर पिछ अच्छा हुई बिलकुल ये कहा कि हम उसमें जाएंगे नहीं जाएंगे यह हम आगे यह कर लेंगे लेकिन जो जाना चाहता है तो कि राम तो हम सब के अरादे हैं और हिंगोस्तान के नागरिक होने के नात्ट हूं बद्यबदेश के नागरिक क्रते हम सब राम भगवान को मानते हैं और मैं तो बुंदिल खर्ण में उस जगे से आता हूँ और्चा पृच्वीपुर मेरी जगे है और्चा समीफ है जहां राम भगवान को राजा की तरह माना जाता है तो हम सब राम भगवान को मानते हैं और हम सब पूरी निश्ठा रखते हैं लेकिन कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोजी ये भी है कि हम हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिख हो, इसाई हो हम सब को मानते हैं, सब धर्म मानते हैं और सभी समाज के लोगों में जोडने की हमारी आइडियोलोजी हम सब कुछ